राधे राधे, माँ भगवती आप सभी की मनोकामना पूर्ण करें। इसी के साथ आज का वीडियो स्टार्ट करते हैं। जैसे कि हम सभी जानते हैं कि माघ मास की कृष्ण पक्ष की अमावस्या को Mauni Amavasya कहते हैं और इस दिन मौन रह के व्रत रखा जाता है। जो बारह अमावस्या है उनमें से सबसे महत्वपूर्ण अमावस्या है Mauni Amavasya. इस दिन ईश्वर का ध्यान किया जाता है, साथ ही यह ध्यान रखा जाता है कि मुख से कुछ कटु शब्द ना निकले, कुछ गलत ना निकले। शास्त्रों में Mauni Amavasya के दिन लक्ष्मी प्राप्ति के लिए कुछ खास उपाय बताए गए हैं, जिनको करने से माता लक्ष्मी जी पितृ खुश होते हैं, जो हमको आशीर्वाद देते हैं और माता लक्ष्मी का आगमन होता है, धन संबंधी समस्याएं दूर होती है। तो चलिए जानते हैं Mauni Amavasya पर आपको कौन से ऐसे उपाय करना चाहिए जिससे आपके पितृ खुश होकर आपको अच्छा आशीर्वाद दें। अमावस्या के दिन संगम या गंगा में स्नान करने का विशेष महत्व है, लेकिन अगर इस तरह का स्नान आप नहीं कर पा रहे हैं तो आप गंगा जल को आपके नहाने के पानी में डाल के भी स्नान कर सकते हैं। इस दिन पितरों को जल देने से उन्हें तृप्ति मिलती है और वह अपना आशीर्वाद देते हैं। साथ ही इस दिन पवित्र जगह पर पिंडदान करने से भी आपको फ़ायदा होता है। जिन लोगों की कुंडली में चंद्रमा की स्थिति कमज़ोर होती है वहाँ वो गाय को दही और चावल खिलाकर अपने इस दोष को दूर कर सकते हैं, मानसिक शांति प्राप्त होती है और महालक्ष्मी का आशीर्वाद आप लोग को मिलता है। अमावस्या के दिन तुलसी माता की पूजा करने से देवी लक्ष्मी का आशीर्वाद मिलता है। इस दिन तुलसी माता की पूजा करने के बाद 108 बार परिक्रमा लगानी चाहिए। ऐसा करने से आर्थिक समृद्धि मिलती है और कर्जों से मुक्ति मिलती है। साथ ही इस दिन ओकार का जाप करें और सूर्य भगवान को अर्घ दें। ऐसा करने से घर में दरिद्रता का वास खत्म हो जाता है और घर के सदस्यों की प्रगति होती है। हमारे शास्त्रों में Mauni Amavasya के दिन गंगा स्नान का विशेष महत्व बताया गया है, लेकिन अगर आ, ये जो बीमारी चल रही है अभी, तो इसमें हम लोग कहीं स्नान करने नहीं जा सकते हैं। गंगा स्नान या संगम का जो स्नान है वो नहीं हो सकता है, तो आप किसी भी नदी में या सरोवर में जाकर स्नान कर सकते हैं। या आप अगर ये भी नहीं कर पा रहे हैं तो आप गंगा जल तो हर किसी के घर में रहता है, तो गंगा जल आपके नहाने के पानी में डाल के और फिर स्नान कर सकते हो। और उसके बाद आपको तिल, तिल के लड्डू, तिल का तेल, आंवला, वस्त्र, अंजन, दर्पण, स्वर्ण या दूध देने वाली गाय, जो भी आपसे बन सके आप दान कर सकते हो। और जो काली तिल है, है ना, काली तिल होती है, उसका दान सर्व सर्वाधिक लाभदायक होता है, तो आप उसका भी दान कर सकते हो और उसको हाथ में लेके आप सूर्य को अर्घ भी दे सकते हो। तो इस ये थो ये छोटे छोटे उपाय हैं जिनको करने से हमारी सारी परेशानियां दूर होती हैं और घर में जो फैली दरिद्रता है और जो पैसे से संबंधित जो भी प्रॉब्लम है वो सॉल्व होती है। Mauni Amavasya के दिन पीपल के वृक्ष की पूजा और भगवान विष्णु की पूजा का विशेष महत्व है। इस दिन पीपल के वृक्ष को आप 108 बार छः सूत से बांध कर और 108 फल रखें अलग-अलग जगह पर। और पूजा होने के बाद आप वो जो 108 फल आपने रखे हैं वो किसी भी गरीब या ज़रूरतमंद को आप वितरित कर दें। ऐसा करने से धन धान्य की कमी नहीं रहती है, संतान भी चिरंजीवी होती है, मतलब संतान की भी आयु लंबी होती है। तो ये थे छोटे-छोटे उपाय जो मैंने आपको बताए हैं। आप लोग को मेरी जानकारी कैसी लगी कमेंट करके ज़रूर बताइएगा और इस बार Mauni Amavasya पर ये उपाय कीजिए, आपको फ़ायदा होगा। फिर मिलती हूँ इस तरह की जानकारी के साथ में, तब तक के लिए राधे राधे।